हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं टेक्निकल हिंदी गुरुजी। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं NEET 2022 की कट ऑफ क्या रह सकती है सेकंड राउंड के लिए। आपको पता है कि ऑल इंडिया कोटा राउंड वन का रिजल्ट फाइनली आ चुका है और ट्वेंटी एट्थ अक्टूबर तक उसकी रिपोर्टिंग है। जिन छात्रों को जो भी कॉलेज अलॉट हुआ है अपने रेस्पेक्टेड कॉलेज में जाकर के एडमिशन करा सकता है, रिपोर्ट कर सकता है ट्वेंटी एट्थ अक्टूबर तक। इसके रिगार्डिंग मैं पहले भी आपको वीडियो प्रोवाइड करा चुका हूँ कि फर्स्ट राउंड फ्री एग्जिट है, अगर आप छोड़ना चाहते हो तो छोड़ सकते हैं। लेकिन हम मूर्खता के अभाव में आकर के जब हमको पता है कि हम किसी स्टेट में कॉलेज नहीं ले पाएंगे, ठीक है, मान लीजिएगा आप उत्तर प्रदेश के कैंडिडेट हैं, ठीक है, आप तमिलनाडु, ठीक है, उड़ीसा, लाइक अदर स्टेट, मुंबई मान लीजिएगा थोड़ी देर को, हमको पता है कि हमारी फैमिली उस स्टेट में हमको भेजेगी ही नहीं, फिर उसको चॉइस फिलिंग में डालने का कोई फ़ायदा नहीं होता है। जब भी आप कॉलेज को चॉइस फिलिंग में डालें, उस कॉलेज को डालिएगा जिस कॉलेज में जिस कॉलेज में हमको एडमिशन लेना है, ठीक है। मान लीजिएगा आपको कोई कॉलेज अलॉट होता है, राइट, किसी भी स्टेट में, ठीक है, थोड़ी देर को मान लीजिएगा आपको तमिलनाडु में कोई कॉलेज अलॉट हुआ, राइट, आपने यहाँ पर 50 preference list college choice filling में डाले 50, ठीक है। अब आपको 51 नंबर तमिलनाडु का है, ये कॉलेज आपको अलॉट हो गया राउंड वन में, ठीक है। अभी मैं कट ऑफ आपको बताऊंगा, थोड़ी सी डिटेल में आपको बता देता हूँ, उसके बाद मैं बताऊंगा। उसके बाद बात रही जो 51 कॉलेज आपको तमिलनाडु का अलॉट हुआ है, उसके बाद आपने अपनी स्टेट या अदर स्टेट के बगल से यूपी, ठीक है, यूके, ठीक है, और बिहार, राजस्थान, ये कॉलेज आपने चॉइस फिलिंग में डाले 51 के बाद, ठीक है। तो आपको अगर इनमें से कोई कॉलेज मिलना होता ना, यूपी, उत्तराखंड, बिहार, राजस्थान, तब भी क्यों नहीं मिल पाया? क्यों नहीं मिल पाया? क्योंकि आपने मूर्खता का एक अपना परिचय दिया। वो परिचय ये था कि आपने इस कॉलेज को डाला जो आपको 51 पर मिल सकता था, जहां पर आपको एडमिशन ही नहीं लेना है, ठीक है। तो आपको ये कॉलेज डालना ही क्यों जब हमको एडमिशन ही नहीं लेना है, ठीक है। आप ये गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा। मोपअप राउंड में आप ये कर सकते हो, ठीक है, लेकिन आपको अगर ये कॉलेज डालना था तो सबसे नीचे डालते। जब आपको पता था कि हम अगर हमको यहाँ पर कहीं भी कॉलेज नहीं मिलेगा, तब हम, अगर हमको तमिलनाडु का मिलता है तो हम वहाँ एडमिशन कराएंगे, तब आप डालना था। लेकिन आपको पता है जब फैमिली हमारी या हम खुद नहीं जाएंगे तो चॉइस फिलिंग में डालने का कोई फ़ायदा नहीं होता। तो चॉइस फिलिंग में सही से डालिएगा, मैं बार बार आपको बोलता हूँ, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लें, मेरी नीट की जो भी अपडेट्स वीडियो रहेंगे आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। और फ्रेंड्स वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। देखिएगा मैं आपको कट ऑफ की तरफ लेकर चलता हूँ, हालांकि कट ऑफ के बारे में बताने वाला था, लेकिन मैंने सोचा आपको इसकी भी इन्फॉर्म कर दी जाए, ठीक है। अभी स्टेट की भी चल रही है तो स्टेट में भी आप अपना ध्यान रखिएगा, ठीक है। जैसे इस बार 2022 के लिए कट ऑफ की बात करते हैं तो MBBS ओपन जनरल के लिए सात सत्रह हज़ार चार सौ एक, ठीक है, ये कट ऑफ लास्ट रैंक तक जनरल वाले छात्रों को कॉलेज अलॉट हुआ है, मार्क्स 608। मैं आपको पहले भी बोला था कि अप्रोक्स सत्रह हज़ार के अप्रोक्स आपको सीट मिल जाएगी जिनकी रैंक सत्रह हज़ार के अप्रोक्स है, ठीक है। ओबीसी के लिए बात करूं अठारह हज़ार चौंतीस, छह सौ छह मार्क्स पर छात्र को कॉलेज अलॉट हुआ था, राइट। एम ई डब्ल्यू एस की बात की जाए अठारह हज़ार नौ सौ नवासी, ठीक है, छह सौ पाँच मार्क्स पर छात्र को कॉलेज अलॉट हुआ था लास्ट रैंक तक।
MBBS SC नवासी हज़ार आठ सौ बयालीस, चार सौ बानवे नंबर पर छात्रों को कॉलेज अलॉट हुआ है लास्ट रैंक तक। एसटी की बात की जाए तो एक एक लाख तेईस हज़ार इकहत्तर, ठीक है, चार सौ तिरपन नंबर पर कॉलेज अलॉट हुआ है। बाकी पीडब्ल्यूडी के लिए मैंने टेलीग्राम पर शेयर कर रखा है पीडीएफ, जाकर के देख सकते हो, ठीक है। देखिएगा, मैं एक आपको कैलकुलेशन करके दिखाऊंगा जिससे आपको आसानी से समझ आ सके। अगर मैं 2021 की बात करता हूं तो 21 में क्या कट ऑफ रही थी उसके अकॉर्डिंग हम देखेंगे कि 22 में राउंड टू के लिए कट ऑफ क्या रह सकती है। थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। अगर 2021 के राउंड वन की बात करें और यहाँ पर राउंड टू की बात करते हैं तो आप यहाँ से चेक कर सकते हो कि इस बार कट ऑफ क्या रही थी आपकी 2022 में राउंड वन की कट ऑफ सत्रह हज़ार चार सौ एक कट ऑफ आपकी रही थी, ठीक है। आप यहाँ देख सकते हो सत्रह हज़ार चार सौ एक कट ऑफ आपकी यहाँ पर रही है, ठीक है। कितनी रही है 2022 में राउंड वन में सत्रह हज़ार चार सौ एक, ठीक है, जनरल कैटेगरी के लिए। राउंड वन में क्या रही थी 2021 में तेरह हज़ार नौ सौ उनासी, मार्क्स की बात करें तो छः सौ बारह। राउंड टू में बात करें सत्रह हज़ार चार सौ चौबीस और राउंड टू में मार्क्स छः सौ तीन। ध्यान रहे कि हमेशा मार्क्स की तरफ बिल्कुल भी ना देखें, आपको जो भी कॉलेज अलॉट होता है आपकी रैंक के अकॉर्डिंग कॉलेज अलॉट होता है, क्योंकि एक एक रैंक पर आपके बहुत हजारों बच्चे आ जाते हैं, ठीक है। आपके 602 मार्क्स हैं तो जरूरी नहीं कि आप 602 पर एक ही बच्चा होगा, 602 पर 100, 200, 500, 1000 बच्चे भी हो सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग ये ध्यान रखें कि आपको ऑल इंडिया रैंक के अकॉर्डिंग कॉलेज मिलता है, ना कि मार्क्स के अकॉर्डिंग, ठीक है। चलेगा, देखिएगा यहाँ पर आ, मैं बता दूं ओबीसी कैटेगरी के लिए जो कट ऑफ रही थी 2021 में वो 610 रही थी, 14,930। ईडब्ल्यूएस के लिए पंद्रह छः सौ बासठ, एससी के लिए अठहत्तर हज़ार सात सौ अस्सी, एसटी के लिए एक लाख पच्चीस, एक लाख दो हज़ार पाँच सौ नवासी, राउंड टू में सत्रह हज़ार छः सौ चौबीस, ठीक है। अब आप डिफरेंस देखिएगा, ये तो रही 2022, 21 में सेकंड राउंड की कट ऑफ, ये रही फर्स्ट राउंड की कट ऑफ। सत्रह हज़ार छः सौ चौबीस आपकी कट ऑफ है और राउंड वन में क्या कट ऑफ रही थी तेरह हज़ार नौ सौ उनासी, ठीक है। अब यहाँ से देखिएगा कि आपकी 2022 में कितनी कट ऑफ रही है राउंड वन में सत्तर हज़ार चार सौ एक। आप ये मान सकते हो कि 2021 में सेकंड राउंड की कट ऑफ और 2022 में राउंड वन की cut off mostly time same है, ठीक है, सेम है, बस 200 रैंक का डिफरेंस है। सत्रह हज़ार यहाँ पर भी और सत्रह हज़ार यहाँ पर भी है, ठीक है। अगर हम इन दोनों की डिफरेंस की बात करते हैं, इन दोनों की डिफरेंस की बात, तो इन दोनों की डिफरेंस की बात करें तो तीन हज़ार छः सौ पैंतालीस इनका डिफरेंस है राउंड वन में कंपेरिजन टू राउंड टू, ठीक है। अगर अप्रोक्सीमेट परसेंटेज की बात करें तो 26% डिफरेंस राउंड वन की कट ऑफ में, राउंड वन की कट ऑफ सेकंड राउंड के अकॉर्डिंग रही थी, डिफरेंस रहा था 26% के अप्रोक्सीमेट, जो कि 2021 में है, ठीक है। किसमें है? 2021 में।
अगर हम यही परसेंटेज 2022 की कट ऑफ में लागू करें तो उम्मीद है कि हमारी अप्रोक्सीमेट कट ऑफ निकल सकती है, जो कि सेकंड राउंड के लिए आप एलिजिबल रह सकते हैं, आपको कॉलेज मिलने की पॉसिबिलिटीज बन सकती है, राइट। अगर यहाँ से मैं बात करता हूँ कि टू सत्रह हज़ार चार सौ एक यहाँ पर कट ऑफ आपकी रही है, सत्रह हज़ार चार सौ एक टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में कट ऑफ आपकी राउंड वन में रही है। अगर मैं फ्रेंड्स यहाँ से बात करता हूँ कि सत्रह हज़ार और डिफरेंस कितना है, तीन हज़ार छः सौ पैंतालीस का डिफरेंस है, मतलब ट्वेंटी सिक्स परसेंट का डिफरेंस है, ठीक है। तो या तो आप ये जोड़ सकते हो, इसके अकॉर्डिंग देख सकते हो, या फिर परसेंटेज के अकॉर्डिंग देख सकते हो। परसेंटेज के अकॉर्डिंग थोड़ी सी रैंक हाई जाएगी, इसके अकॉर्डिंग मार्क्स थोड़ा कम जाएगा, ठीक है। तो ये पॉसिबिलिटी बन सकती है। यहाँ पर सत्रह हज़ार चार सौ एक आपकी जो ऑल इंडिया राउंड वन की कट ऑफ रही थी, वो आप काउंट कर सकते हो कि राउंड टू में आपकी क्या कट ऑफ रह सकती है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो अप्रोक्सीमेट अगर आप देखेंगे तो इक्कीस हज़ार से प्लस आपकी रैंक आ सकती है। अगर मैं बात करता हूँ एक अनुमानित, ठीक है, तो अनुमानित बात करूँ तो 21,500 के अकॉर्डिंग आपकी जो ऑल इंडिया रैंक है सेकंड राउंड की कट ऑफ यहाँ तक आपकी रह सकती है, ठीक है। सेकंड राउंड की कट ऑफ आपकी यहाँ तक रह सकती है। जो छात्र, ठीक है, अप्रोक्सीमेट इक्कीस बाईस हज़ार के अराउंड में जिनकी रैंक है, उनको जनरल कैटेगरी में बात कर रहा हूँ, जनरल कैटेगरी के राउंड टू की, ठीक है, अगर इतनी रैंक है तो आपको अप्रोक्सीमेट कॉलेज मिल सकता है डेफिनेटली, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये एक अनुमानित डाटा है जो मैंने आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर देख सकते हो ओबीसी के लिए कितना डिफरेंस रहा है, आप देख सकते हो। अप्रोक्सीमेट बात करें तो अप्रोक्सीमेट बात करते हैं तो 3000 के अप्रोक्स आपका सेकेंड राउंड का डिफरेंस यहाँ से देखने को मिला है, ठीक है। उसके बाद ईडब्ल्यूएस के लिए बात करते हैं तो पंद्रह हज़ार छः सौ बासठ यहाँ है, अठारह हज़ार पाँच सौ बहत्तर है, अप्रोक्सीमेट तीन हज़ार का यहाँ पर डिफरेंस आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग देख सकते हो। देखिएगा अब यहाँ पर मैं बात करता हूँ जैसे मोप अप राउंड की बात रही, ठीक है, एसटी कैटेगरी और एससी कैटेगरी में आपको एसटी कैटेगरी के लिए बात करता हूँ तो अप्रोक्स आप देख सकते हो यहाँ पर अप्रोक्स पचास हजार रैंक का डिफरेंस है, ठीक है। लेकिन सेकंड राउंड के बाद मोप अप राउंड में डिफरेंस एससी एसटी कैटेगरी का थोड़ा सा कम हो जाता है, क्योंकि बहुत ऐसे बच्चे होते हैं जो राउंड वन में, ठीक है, जो सीट मिलती है या तो उस पर एडमिशन लेते हैं, नहीं तो अप्रोक्सीमेट मोस्टली और बच्चे अपनी स्टेट कोटा की तरफ चले जाते हैं जब उनको कोई अच्छी सीट अलॉट नहीं हो पाती। लेकिन एक बात यहाँ पर बताना चाहूँगा कि आपको जिस सबसे अच्छी सीट आपकी स्टेट के काउंसलिंग के अकॉर्डिंग मिल सकती है आपकी होम स्टेट में, क्योंकि आपकी स्टेट में केवल 85% बच्चों को सीट होती है, परसेंट सीट इतनी होती है, लेकिन जो 15% सीट ऑल इंडिया कोटा में होती है वो हर स्टेट का बच्चा उसमें इन्वॉल्व होता है, ठीक है। आपकी स्टेट में केवल आपके स्टेट के बच्चे ही कंपटीशन लाइन में हैं और आपके बच्चों को आपकी स्टेट के बच्चों में ही आपको कंपटीशन करना है। लेकिन अगर मैं 15% की बात करूं तो ऑल ओवर इंडिया से वहां पर बच्चे जो है कंपटीशन में लगे हुए हैं, ठीक है। तो अप्रोक्सीमेट आप यहाँ से चेक कर सकते हो, जैसे 3645 यहाँ पर आपका लास्ट ईयर डिफरेंस रहा था, तो इसमें भी आप तीन हज़ार चार सौ पैंतालीस, छः सौ पैंतालीस डिफरेंस देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर भी देख सकते हो। तो अप्रोक्सीमेट आपका NEET 2022 की ऑल इंडिया की सेकंड राउंड की कट ऑफ आप यहाँ से निकाल सकते हैं, ठीक है। बाकी अगर आपकी कोई भी राय होती है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया हो। फिर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस पीडीएफ को मैं अपने टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा, लिंक टेलीग्राम की डिस्क्रिप्शन में है। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा।